Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस। हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है Algebra of Matrices। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, if matrix A is such that A is equal to two minus four seven one nine five, then determinant of A is equal to. तो सबसे पहले दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। सबसे पहले देखो, इसमें थोड़ा कभी भी हो सकता है कंफ्यूजन हो जाए इसमें। सबसे पहले मैट्रिक्स का ऑर्डर है three rows one column, three into one, one into three, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करके आएगा थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स आएगी। तो ए जो मैट्रिक्स आएगी, मैं डायरेक्टली डिटर्मिनेंट ही लिखता हूँ, ठीक है। तो two into one, two into nine, two into five, इस तरीके से। Two into one two, two into nine eighteen, two into five ten. फिर four minus four into one, minus four into nine, minus four into five, ठीक है। फिर seven into one, seven into nine, seven into five, ठीक है। इसका डिटर्मिनेंट चाहिए। तो अब ये तो हमें साफ साफ दिख रहा है ना, तीनों रो आपस में प्रोपोर्शन है, ठीक है। इसमें से माइन टू कॉमन निकाल लूँ, इसमें से माइनस फोर कॉमन निकालो, दोनों सेम हो जाएंगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो रो टू है इसके इक्वल है minus of minus two of row one, ठीक है। तो इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if any two columns of determinant D are interchange, which one of the statement is correct. अगर कोई भी दो कॉलम हम इंटरचेंज कर दें आपस में, तो हमें पता है कि कोई भी दो कॉलम या रो हम इंटरचेंज कर दें तो डिटर्मिनेंट का साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। पॉजिटिव हो तो नेगेटिव, वैल्यू सेम रहती है। तो फर्स्ट ऑप्शन है absolute value remain unchange but sign will change, ये सही है, ठीक है, साइन चेंज हो जाएगा। तो सेकंड है बोथ वैल्यू साइन चेंज गलत, वैल्यू नहीं चेंज होगी। एब्सोल्यूट वैल्यू will change गलत, बोथ रिमेन अनचेंज ये भी गलत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for a given matrix P, inverse of P. देखो इनवर्स से ये सबसे पहले तो हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं कि four plus three iota into four minus three iota minus iota into minus iota, ठीक है। तो यहाँ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और माइनस थ्री आयोटा का स्क्वायर माइनस नाइन, तो माइनस माइनस प्लस नाइन। यहाँ पे क्या आएगा देखो, minus iota into iota minus iota minus one, minus one into minus positive one और एक नेगेटिव वन तो है ही, नेगेटिव तो है ही, तो ये आ जाएगा सोलह नौ पच्चीस माइनस एक चौबीस, ठीक है। तो वन बाई ट्वेंटी फोर वाला आंसर ही आएगा। और एडजॉइंट पी कैसे आएगा, डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज कर दें हम, फोर माइनस थ्री आयोटा, और यहाँ पे साइन चेंज कर दें तो माइनस आयोटा की प्लस आयोटा, ठीक है, इस हिसाब से। तो पी इनवर्स किसके इक्वल आ जाएगा, adjoint A divide by determinant of P, तो one by twenty four, four minus three iota, iota minus iota, four plus three iota, ठीक है, तो ऑप्शन आ गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है four A is equal to one tan x minus tan x one, determinant of A transpose into A inverse. देखो इसको हम डायरेक्टली ही कर सकते हैं, आपको अगर कर लेना फिर भी अलग अलग निकाल लेना, जिसको अगर ज़्यादा प्रैक्टिस नीड है तो ए इनवर्स निकालना, उसका डिटर्मिनेंट निकालना, फिर करना, ठीक है। मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ। तो देखो हमें पता है कि इसका डिटर्मिनेंट किसके इक्वल आ सकता है कि अगर दो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में है तो इंडिविजुअल डिटर्मिनेंट का मल्टीप्लिकेशन आ सकता है, ठीक है। फिर हमें पता है कि ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट ए के इक्वल ही होता है और ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट आएगा one by determinant of A, और ये कैंसिल हो जाएगा तो वन ही आंसर आ जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन सी। बट इसको जिसको प्रैक्टिस की नीड है वो ट्राई कर सकता है, ठीक है, अलग पूरा सॉल्व करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है perform the following operation in the matrix. तो पहले है add third row to the second row, subtract third column from the first column, determinant of the resultant matrix. देखो इस क्वेश्चन में हमें पता है कि आ, कोई भी एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन ऑपरेशन लगाते हैं तो डिटर्मिनेंट अनचेंज रहता है अगर हम इंटरचेंज ना करें, मतलब इंटरचेंज हम दो बार, चार बार, छह बार इवन टाइम्स करें, ठीक है, तो डिटर्मिनेंट सेम रहेगा। और जिस रो या कॉलम पे हम ऑपरेशन लगा रहे हैं उसको हम किसी भी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई ना करें, ठीक है। तो जो भी हम कर रहे हैं कि हम सिर्फ थर्ड रो को सेकंड रो में ऐड कर दे रहे हैं या फिर थर्ड कॉलम को फर्स्ट कॉलम से सब्ट्रैक्ट कर दे रहे हैं, तो इससे डिटर्मिनेंट चेंज नहीं आएगा, जो इसका है वही डिटर्मिनेंट जो दो ऑपरेशन लगाने के बाद मैट्रिक्स आएगी उसका होगा, ठीक है। तो क्योंकि ये तो सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया, वो भी चलो हम कर लेते हैं। इन्होंने बोला थर्ड रो को सेकंड रो में ऐड कर देना, तो थ्री फोर फोर्टी फाइव इसको इसमें ऐड कर देना, यानी कि are to पे ऑपरेशन लगाया, R two plus R three, ठीक है। तो seven plus thirteen twenty, eleven और यहाँ पे थ्री हंड्रेड, ठीक है, thirteen two one ninety five. फिर इसके बाद क्या करना है हमें, थर्ड कॉलम को फर्स्ट से सब्ट्रैक्ट कर देना है, यानी C one C one minus C three, ठीक है। तो three minus forty five minus forty two या माइनस टू एट्टी, यहाँ आएगा माइनस वन एट्टी टू, ठीक है। तो four eleven two forty five three hundred और वन नाइन्टी फाइव, ठीक है।
तो ये चीज़ है। अब इसको सॉल्व करना दिक्कत यह है तो कोई ना कोई कॉमन निकालना पड़ेगा, जैसे फाइव से निकल जाएगा, यहाँ पे देखो फोर्टी टू ट्वेंटी एट है और सेवन कॉमन निकल जाएगा, तो ऐसे कर करना पड़ेगा, ठीक है। तो इससे बेटर है कि हम इसको ही कर लें क्योंकि ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। अब देखो अ, पहले तो देखो फोर्टी फाइव अगर हम फाइव कॉमन निकालेंगे, अब मैं इसी मैट्रिक्स को लेके चल रहा हूँ, ठीक है। अब ये तो चलो यहाँ पे लिख देते हैं हम, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स बनेगी हमारी three four forty five seven nine one zero five thirteen two one ninety five, ठीक है। पहले फाइव कॉमन निकाल लिया, three seven thirteen four nine two nine, नौ पाँच पैंतालीस बीस इक्कीस और फाइव, फाइव निकाला ना हमने, पाँच दिए पंद्रह, नौ पंद्रह पैंतालीस, ठीक है, ये आ गया। अब चेक कर लो, देखो फाइव कॉमन निकालने से मिल गया कि तीन तीन नौ, सात तीन इक्कीस, तेरह तीन उनतालीस, तो ये दोनों आपस में प्रोपोर्शन आ गई, तो डिटर्मिनेंट क्या आएगा, जीरो, ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो मतलब अगर हमें कंसेप्ट पता है, हमें ये सब करने की जरूरत नहीं है इतना, ठीक है, हम डायरेक्टली कर सकते हैं इसको। तो इसी के साथ पाँच क्वेश्चन हमारे खत्म होते हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, और वीडियोस कुछ सीखा हो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.